हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए। और जो है अवार्ड फंक्शन का जो है अवार्ड किसको मिल रहा है ये जानकारी लेते रहिए। कहते हैं ना कि अवार्ड से ये पता चलता है कि आपके स्टार, आपका शो, आपके सपोर्टिंग कास्ट या फिर कुछ भी जो शो के रिलेटेड है, वो फैंस को कितना प्यार करते हैं या फैंस उनसे कितना प्यार करते हैं और फैंस उन्हें सोशल मीडिया के थ्रू कितना सपोर्ट करते हैं। ऐसे में अभी कुछ टाइम पहले ही आपने IT award देखा, अब आप देखने वाले हैं ICINIC GOLD AWARDS, जिस अवार्ड फंक्शन का हर कोई स्टार हिस्सा बनना चाहता है और काफ़ी स्टार हिस्सा बनते भी हैं और काफ़ी स्टार हिस्सा बनते बनते रह जाते हैं। ऐसे में जो है आपका ICINIC GOLD AWARDS 2024 की फर्स्ट फरवरी को होने वाला है। 2024 चल रहा है और जनवरी का महीना है। अगले महीने की फर्स्ट तारीख को, फर्स्ट फरवरी को जो है आपको नज़र आएगा ICINIC GOLD AWARDS, जहां पे बॉलीवुड के सितारे भी इस शो का या कहें इस अवार्ड का हिस्सा बनते हैं। ऐसे में ये अवार्ड की चर्चाएं सोशल मीडिया में काफ़ी ज़्यादा होती हैं, क्योंकि इसमें अवार्ड ज़्यादा नहीं निकलते हैं, लेकिन जितने निकलते हैं वो काफ़ी पॉपुलर होते हैं। तो ऐसे में इन्होंने अपनी सोशल मीडिया पे पोस्ट किया है कि BEST ACTOR यानी कि बेस्ट टीवी एक्टर 2024 ICINIC GOLD AWARDS का कौन होने वाला है। ऐसे में अगर बात करें कि सबसे ज़्यादा वोटिंग किसको हो रही है, वो है आपके प्यारे Harshad Chopda, जिन्हें आप yeh rishta kya kehlata hai में देख चुके हैं। इन दिनों फैंस उनके नए प्रोजेक्ट को लेकर काफ़ी ज़्यादा उत्साहितता दिखा रहे हैं। ऐसे में फैंस उन्हें जल्दी से एक नए प्रोजेक्ट पर देखना चाहते हैं। ऐसे में वो भी सोशल मीडिया पे काफ़ी जो है पोस्ट कर रहे हैं ताकि वो फैंस से जुड़े रहें। ऐसे में फैंस उन्हें हर अवार्ड फंक्शन का हिस्सा होते हुए देखना चाहते हैं, जहां पे वो IT award में भी परफॉर्मेंस किया, IT award की ट्रॉफी भी लेकर गए हैं। उसी के बीच में अब ICINIC GOLD AWARDS में फैंस Harshad Chopda को काफ़ी वोटिंग कर रहे हैं। फिर आते हैं आपके दूसरे नंबर पर किससे हो रही है वोटिंग ICINIC GOLD AWARDS में, वो है आपके Sai Ketan Rao. Sai Ketan Rao को काफ़ी वोटिंग हो रही है। वो टीवी इंडस्ट्री की जानी मानी एक्टर की लिस्ट में गिने जाते हैं। इन दिनों आपको imli जनरेशन 3 में नज़र आ रहे हैं। फैंस ने इन्हें जितना प्यार मेहंदी है रचने वाली में दिया था, शायद ही उससे ज़्यादा प्यार देने की उम्मीद रखते हैं imli में।
अब बात आती है नंबर थ्री की पोजीशन पे हैं आपके प्यारे अंकित गुप्ता, जिन्हें आप udariyan, जुनूनियत, बिग बॉस में देख चुके हैं। ऐसे में फैंस उन्हें काफ़ी वोटिंग कर रहे हैं। वो काफ़ी अवार्ड फंक्शन में देखे जाते हैं, या कहें कि जो है प्रियंका के साथ उनकी चर्चाएं सोशल मीडिया में काफ़ी चलती हैं। ऐसे में जो है इन दिनों काफ़ी सुर्खियों में छाए हुए थे, ट्विटर पे स्पेशली ज़्यादा, तो फैंस ने उन्हें नंबर थर्ड की पोजीशन पे काफ़ी वोटिंग की है। बात आती है आपके नंबर फोर की पोजीशन पे है आपके प्यारे से Fahmaan Khan, यानी कि जिन्हें आप देख रहे थे धर्म पत्नी जैसे शो में। ऐसे में इन दिनों वो किसी भी प्रोजेक्ट पर काम करते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं, लेकिन उन्होंने अपनी सोशल मीडिया के थ्रू बताया है कि जनवरी के लास्ट में आपको उनका प्रोजेक्ट नज़र आएगा। अब वो क्या प्रोजेक्ट होगा, मूवी में शूटिंग होगी, सुनने में आया था करण जौहर भी जो है इन्हें हायर करने वाले हैं अपनी मूवी में। ऐसे में करण जौहर ने काफ़ी टीवी सितारों को मौका दिया है और मे भी फ्यूचर में भी वो देंगे। अब बात आती है टॉप फाइव पे किस सितारे को हो रही है वोटिंग, वो कौन सा स्टार है जिसने टॉप फाइव लिस्ट में वोटिंग में अपनी जगह बनाई है। वो कोई और नहीं है, वो है आपके प्यारे नकुल मेहता, जिन्हें आप बड़े अच्छे लगते हैं टू में देखा है और उनकी चर्चाएं सोशल मीडिया में चलती रहती हैं। काफ़ी अवार्ड फंक्शन का हिस्सा बनते हैं और काफ़ी अवार्ड के हकदार भी हैं और उन्हें मिलता भी है। ऐसे में उनकी एक्टिंग पे कोई जरा सा भी ये कह दे कि कोई डाउट है तो ये बहुत बड़ी बात है। उनकी सुंदरता और उनकी एक्टिंग दोनों ही कमाल है। इन दिनों भले ही वो जो है अपने फैमिली के साथ जो है वेकेशन बना रहे हैं, लेकिन फैंस उन्हें अवार्ड फंक्शन का हिस्सा बनाने से पीछे नहीं हटते हैं। तो ऐसे में ये फाइव स्टारों को सबसे ज़्यादा वोटिंग हुई है और जिसमें नॉमिनेशन में देखते हैं किसका नाम ये देने वाले हैं। ऐसे में उम्मीदें ज़्यादा जो हो रही हैं हर्षद या नकुल की तरफ ज़्यादा इशारा कर रही है। अब देखते हैं किसको मिलता है बेस्ट टीवी एक्टर का अवार्ड, ICINIC GOLD AWARDS 2024 की ट्रॉफी किसके हाथ में जाती है। आपको किस पे उम्मीद है कि कौन लेकर जाएगा ये ट्रॉफी और इस अवार्ड को आप कितना पसंद करते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।